नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं शिल्पा, आप सभी का Shilpa Ki Rasoi Se मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। navratri special में मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ व्रत वाले आलू के पराठे की रेसिपी, जो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और झटपट से बन जाते हैं। तो वही साबूदाना खा के आप बोर हो गए हैं और टिफ़िन में ले जाने के लिए भी आपके पास कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, तो आप ये आलू के पराठे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, जो ठंडे होने के बाद भी बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे लिए हैं चार उबले हुए आलू। जब हम आलू को उबालेंगे तो हमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा गीले नहीं होने चाहिए, इन्हें ज़्यादा सीटी लेके इन्हें हमें ज़्यादा गीला नहीं करना है, क्योंकि आलू में ही हम बाकी क्या चीज़ें मिलाएंगे, इन्हें आटा मिलाएंगे और इसको, तो हमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा सीटी लेके आलू को गीला नहीं करना है। आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे। तो हमारा ये आलू अच्छे से मैश हो गया है। अब हम इसमें बाकी चीज़ें डालते हैं। तो हमने डाल दी कटी हुई हरी मिर्च, कूटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे जिसे हम चिली फ्लेक्स कहते हैं। इसमें जीरा डाल देंगे। जीरे की जगह आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। अगर आप व्रत में अदरक नहीं खाते तो ना डालें। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप समा राइस का आटा, यानी कि जो भगर का आटा होता है, मोरदन का आटा, आटा कहते हैं जिसे, वो डाल देंगे। और उससे आधा डालेंगे हम singada का आटा। इसमें हम डाल देंगे मूंगफली के दाने का पाउडर। तो जो मूंगफली के दाने का पाउडर हम यूज़ कर रहे हैं वो सीके हुए मूंगफली के दाने का पाउडर है। एकदम धीमी आंच पे हमें मूंगफली के दानों को सेक के इसका पाउडर बनाना है। ताज़ा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसमें डाल देंगे नमक। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। पानी नहीं डालेंगे क्योंकि आलू में ही मॉइस्चर होता है, तो हमारा जो आटा है यानी जो डो है वो लग के तैयार हो जाएगा। ज़रूरत पड़ेगी तो आप डाल भी सकते हैं, पर पहले हम ऐसे ही इसको लगा के देख लेते हैं। आजकल मार्केट में भगर का आटा, साबूदाने का आटा इजीली अवेलेबल है, तो आपको आसानी से ये मिल जाएगा। अगर आपको भगर का आटा नहीं भी मिलता है तो आप उसकी जगह singada के आटे को ही डबल कर सकते हैं, या फिर इसमें राजगिरे का आटा भी आप डाल सकते हैं। आप देखिए हमने पानी नहीं डाला, आलू में इतना मॉइस्चर था कि हमारा ये जो डो है वो लग के तैयार हो गया है। इसे पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद फिर हम इसे बेल के इसके पराठे बनाएंगे। तो दस मिनट हो गए हैं, अब हम इसके पराठे बना लेते हैं। जितने बड़े आपको पराठे बनाने हैं उतना बड़ा आप लोया ले लें। आप देखेंगे कि इसके किनारे फट रहे हैं क्योंकि ये आटे में कस नहीं होता है, यानी ग्लूटेन नहीं होता है, इसलिए ये फटते हैं। कोई दिक्कत नहीं, हम इसे फिर भी बेल लेंगे। सूखे आटे के लिए आप या तो singada के आटे का या फिर भगर के आटे का यूज़ कर सकते हैं। अब हम किसी ढक्कन की मदद से, जो धारदार ढक्कन होगा उसकी मदद से हम इसे कट कर लेंगे, तो इसका एकदम राउंड शेप आ जाएगा।
और जो हमारे किनारे कटे उसके हम वापस से पराठा बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे। तो देखिए कितनी आसानी से ये बिल भी गया, यानी हमारा जो चकले पे ये चिपका भी नहीं। तो अच्छे से ये बिल जाते हैं, बस इसके किनारे फटते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप इस तरह से ढक्कन से कट करके इसको शेप दे सकते हैं। मैं आपको एक तरीका और बता देती हूँ कि अगर आपके किनारे ज़्यादा फट रहे हैं तो आप इस तरह से अपनी हथेली से किनारों को दबाते जाएं और दूसरे हाथ की उंगलियों से पराठे को बड़ा करते जाएं। फिर आप इसे बेलन से भी बेल सकते हैं। अब देखिए आपके किनारे नहीं फटेंगे, तो ये तैयार है। फिर भी अगर आपको इसको शेप देना है तो आप इसे कट भी कर सकते हैं। तो तवा हमारा गर्म है, हम इसे डाल के सेक लेते हैं। व्रत में आप तेल या घी जो भी खाते हैं उसमें आप पराठे को सेक सकते हैं। तो हम यहाँ पे घी लगा के पराठे को सेक लेंगे। अगर आप व्रत में तेल खाते हैं तो आप तेल से भी सेक सकते हैं, या आपको जो पसंद हो तेल या घी आप उसका यूज़ कर सकते हैं। दोनों साइड से इसको अच्छे से दबा के धीमी आंच पे सेक लेंगे। इसमें जो डले हैं मूंगफली के दाने, singada के आटा और बाकी सारी चीज़ें जो मसाले हमने डाले हैं, उससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये गर्मा गर्म पराठों को आप दही के साथ या ग्रीन चटनी के साथ या मूंगफली के दाने की चटनी, जिसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ, उसके साथ आप बना सकते हैं और इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। सो दोस्तों, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। और आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे इस पेज को फॉलो कर लीजिए। ऐसी अच्छी अच्छी recipes मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।